इस वीडियो में हम बात कहने वाले हैं Facebook के अंदर एक option के अपारे में जो यहाँ पर हमें She More के अंदर मिलता है जिसका नाम है यहाँ पर Mentorship Mentorship जो यह होती है इसका basically यूज क्या है और यह क्यों दी गई हमें होती हैं पर तो मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर details में तो इसके लिए आपको option पर जाने के लिए सबसे पहले menu bar में जाना होगा menu bar में she more पर जाना होगा she less करके अगर यह बंद हो जाएगा पर क्लिक करने के बाद यह option आपको mentorship मिल जाएगा आप तो इसका काम बताता हूँ मैं इसका काम क्या है इसको खोलता हूँ तो यहाँ पर दो आप सब्सक्राइब हैं basically एक तो find a mentor रहता है और become a mentor रहता है तो अब यह क्या है मैं आपको पहले यह बता देता हूँ तो यह expert support क लिए होता है basically जो आप एक mentor बनते हैं तो उसके लिए आप अपनी skill को export यानि कि किसी को भी वो देने की दे देते हैं जैसे कि कोई जैसे हाँ पर हम find करते हैं एक mentor को तो यहाँ पर आपको दिखाई दी जाएगा बहुत सारे mentors होते हैं जो अपनी skills को use करके किसी को भी messages को reply कर देते हैं और उसे engagement बना लेते हैं तो यहाँ पर आपको हर किसी का दिख जाएगा कि क्या के skills उसके बास हैं तो वो basically support का यह option होता है कि आप किसी से भी support ले सकते हैं आप जैसे हां से send messages करते हैं तो वो उसको पुच जाएगा और वो अपने हैसाब से available होकर आपको reply दे सकते हैं या फिर इसको use करना चाहें तो find करके आप बस use कर सकते हैं और अगर आप expert बना चाहते हैं support करना चाहते हैं किसी भी person का तो sign up कर दीजे इस पर sign up को option है तो इस पर जैसे टिक करते हैं आप तो यहां से आता है कि यहां पर अपने about में लिखती जैसे कुछ भी लिख management है और एक personal growth है तो personal growth पर लगाते हैं और यहां पर आपको जो आपकी topic से उसको add कर लीजे तो यहां पर हम choose कर लेते हैं जैसे choose हम ने कर लिया तो save कर दीजे इसको उसके बाद और यहां पर आप एक mentor बन जाएंगे अब जो आपका profession है वो search करता है उसको वो मिल जाएगा तो अब यहां पर इसी तरीके से सब का point of job कर रहता है सब कुछ profile उसी तरीके से आपकी भी आ जाएगे ठीक है तो यह process रहता है इसका अगर यहां पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो like कर दीजेगा और channel को subscribe भी कर दीजेगा